Good morning, good evening all of you. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप बहुत अच्छे हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से आप Income Tax कोर्स को कवर कर रहे हैं। Income Tax में अब तक हमने 5 हेड्स को कवर कर लिया था। Income from salary, income from house property, PGBP, income from capital gain और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। ये पांचों हेड्स हमने डिटेल में कवर किए हैं और यहाँ तक आपने बहुत ही अच्छी तरीके से उसको कवर किया हुआ है। एक एक पॉइंट्स को आपने आराम से कवर किया है और वो सब कुछ आपको याद है। और आपने सेल्फ नोट भी ज़रूर बनाया है। अगर आप नहीं बना रहे हैं सेल्फ नोट तो प्लीज़ आप रीड करते वक्त जब भी आप लेक्चर देखें तब आप सेल्फ नोट ज़रूर बनाएं और ये जो नोट्स हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं उसको भी आप गो थ्रू करें और आराम से उसको देखें, पढ़ें और समझने की कोशिश करें। क्योंकि Income Tax देखने में इतना ईजी लगता है लेकिन इतना ईजी नहीं है। जैसे जैसे आप और आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको थोड़ी सी और डिफिकल्टीज आती जाएगी। इसलिए ये जो आ, पिछले जो सेक्शन हमारे क्लासेस हुए हैं उनको अगर आपने डिटेल में अच्छी तरीके से पढ़ा तो आने वाले लेक्चर्स आपके लिए बहुत ईजी हो जाएंगे। क्योंकि ये जो प्रीवियस में हमने सब कुछ पढ़ा है ये आने वाले लेक्चर्स Practical में जब हम कवर करेंगे, Practical जब हम Income Tax return filing करने के लिए जाएंगे तो वहां पर आपको वो सब कुछ काम आएगा जो हमने प्रीवियस में देखा हुआ है। ऐसा नहीं है कि प्रीवियस में हमने जो कुछ भी पढ़ा हुआ है वो आपके Practical लाइफ में कोई काम नहीं आएगा, वो सब कुछ आपके Practical लाइफ में काम आएगा। इसलिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपने ऐसा ही देख लिया है, हमको तो सिर्फ Practical के ऊपर फोकस करना है, तो प्लीज़ आप पहले वो लेक्चर्स को बहुत ही अच्छी तरीके से देखें, इसके बाद आप Practical करेंगे तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। आज एक नया चैप्टर हम स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है set off and carry forward of losses. हमने प्रीवियस में बात की और प्रीवियस में हमने देखा कि जहां पर भी है सर हमने इनकम की बात की थी। किसकी बात की थी? इनकम की। इनकम यानी कि आपकी सैलरी से इनकम हो रही है सर, आपकी हाउस प्रॉपर्टी से इनकम हो रही है, आपकी पीजीबीपी से इनकम हो रही है, आपकी कैपिटल गेन से इनकम हो रही है और अदर सोर्सेज से इनकम हो रही है। गवर्नमेंट बोलती है सर Income Tax यानी कि आपको आपकी इनकम पर टैक्स पे करना पड़ेगा। लेकिन सर Losses का क्या? अगर आपके कोई Losses होते हैं किसी बिजनेस में, अगर आपका लॉस हो गया तो क्या उस लॉस का क्या होगा सर? क्या वो सेट ऑफ होगा? क्या वो उस लॉस को Carryforward कर पाएंगे? कितने साल के लिए कर पाएंगे? किसके सामने सेट ऑफ होगा? वो सब कुछ आज हम इस लेक्चर के अंदर कवर करने वाले हैं। लेक्चर छोटा सा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, Practical लाइफ के अंदर बहुत ही काम आने वाली चीजें यहाँ पर, क्योंकि बहुत सारे केसेस में Losses होते रहते हैं। जैसे हाउस प्रॉपर्टी में अगर आप सिर्फ इंटरेस्ट पे कर रहे हो तो वहां पर भी सर आपका लॉस होता है। इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी के अंदर अगर आपने कभी देखा होगा कि वो इनकम माइनस में आती है तो उसी को हम बोलते हैं लॉस। तो लॉस जो होता है उसको हम क्या कर सकते हैं सर? सेट ऑफ होता है। क्या होता है? Set off. आपसे सेट ऑफ किस तरह से होता है? देखिए सर, आपके क्या होता है सर, 5 हेड्स होते हैं। Income tax के अगर हम देखें तो उसमें इनकम के 5 हेड्स होते हैं। एक होता है सर इंट्रा हेड। क्या होता है sir? Intra head adjustment. Intra head adjustment का मतलब होता है कि सर विद इन हेड ही हम बात कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात कर रहे हैं हाउस प्रॉपर्टी में अगर आपको कोई लॉस होता है और आपकी किसी हाउस प्रॉपर्टी की किसी अदर इनकम के सामने सेट ऑफ हो जाता है, that's called intra head adjustment. क्या बोलते हैं सर उसको? Intra head adjustment. दूसरा होता है सर यहां पर inter head adjustment. Inter head adjustment का मतलब होता है कि फॉर एग्जांपल सर आपका हाउस प्रॉपर्टी का लॉस है, हाउस प्रॉपर्टी का लॉस है और आपकी कोई सैलरी के इनकम भी आ रही है, तो उसको आप हाउस प्रॉपर्टी के लॉस को सैलरी के इनकम के सामने आप सेट ऑफ करेंगे, उसको बोलते हैं इंटर हेड एडजस्टमेंट। क्लियर है? एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। जब हम कंप्यूटेशन बनाते हैं, कंप्यूटेशन में हम यहां पर लिखते हैं sir income from salary. Clear है? ये तो हम आगे और सीखेंगे पूरा Practical तरीके से, डिटेल में सीखने वाला है। लेकिन अभी आप ये मान के चलिए कि यहाँ पर आप लिखते हैं सर इनकम फ्रॉम सैलरी और आप सेक्शन 17 सब सेक्शन 1 के थ्रू आप यहाँ पर लिखते हैं और अमाउंट लिखते हैं फॉर एग्जाम्पल 7,50,000 रुपीज आपकी सैलरी से इनकम आपकी हो रही है। दूसरा हेड आता है sir income from house property. Clear? Income from house property. Income from house property में आपकी जो एनुअल इनकम होती है वो आपकी होती है जीरो, लेकिन आप पे करते हैं तो सेक्शन 24 सबसेक्शन बी के अंदर आपको इंटरेस्ट की डिडक्शंस मिलती है। कितनी डिडक्शंस मिलती है पता करो, कितनी मिलती है सर? 2 लाख रुपीस। देखिए अगर हम सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो 2 लाख रुपए तक की आपको यहाँ पर डिडक्शंस मिलती है। जितना भी आपने लोन के टाइम पे इंटरेस्ट पे किया है, जिस ईयर का आप Income tax return फाइल, अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 23-24, असेसमेंट ईयर 24-25 की अगर हम बात करें, इस ईयर में अप्रैल से लेकर मार्च तक आपने जितना भी इंटरेस्ट पे किया हुआ उस लोन पे, उसका डिडक्शन आपको यहाँ पे मिलता है। तो फॉर एग्जांपल हम ये मान के चले कि आपने 2 लाख रुपीस तक का इंटरेस्ट आपने पे किया हुआ है, तो यहाँ पर आपकी ये इनकम जो आती है, ये इनकम आती है सर माइनस में 2 लाख रुपीस। कितनी आती है? माइनस में 2 लाख। आपके और अदर इनकम है, for example income from other sources है, कोई इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज है, फॉर एग्जाम्पल 50-40,000 रुपीज तो यहां पर सर आपकी ग्रॉस टोटल इनकम कितनी होगी, ग्रॉस टोटल इनकम कितनी होगी? तो ग्रॉस टोटल इनकम होती है सर, ये जो इनकम है, ये सैलरी, जो हाउस प्रॉपर्टी का जो लॉस है, ये लॉस आपके इनकम फ्रॉम सैलरी के सामने एडजस्ट हो जाता है। तो यहाँ पर सर आपकी जो इनकम लास्ट में आएगी ये आएगी सर फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड पर, यानी कि five lakh ninety thousand rupees, five lakh ninety thousand rupees आपकी ग्रॉस टोटल इनकम है। उसके अंदर अगर आपके कोई भी डिडक्शंस होंगे तो वो डिडक्शंस यहाँ पर माइनस होंगे। इसके बाद आएगी सर आपकी नेट इनकम, जिस पर आपको टैक्स कैलकुलेट करना होगा। क्लियर हो रहा है आपको यहाँ तक? तो ये जो फिगर फाइंड करने के लिए हमें क्या करना होता है सर, हमें ये वाला जो सेक्शन है ये समझना होता है, setup and carryforward of losses. ये वाला फिगर आउट करने के लिए आपको ये वाला जो चैप्टर्स है उसको आराम से डिटेल में कवर करना है कि क्या ये लॉस सिर्फ सैलरी के हेड के सामने ही सेट ऑफ होगा, क्या इसके सामने सेट ऑफ होगा, क्या कैपिटल गेन के सामने सेट ऑफ होगा, या पीजीबीपी के सामने सेट ऑफ होगा। पीजीबीपी का लॉस अगर कोई है तो क्या सैलरी के सामने सेटअप होगा या नहीं होगा, वो सब कुछ आपको इस चैप्टर में समझने की जरूरत है। क्लियर है? चलिए sir, inter source adjustment, section 70, inter source set off of losses. Under this section the losses incurred by the assessee in respect of one source shall be set off against income from any other sources under the same head of income, since the income under each head of is computed grouping together the net result of activities of all sources covered by the head. एक ही हेड के अगर अलग-अलग बिजनेसेस है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात कर रहे हैं पीजीबीपी की, अगर हम बात कर रहे हैं फॉर एग्जांपल पीजीबीपी की, पीजीबीपी में सर आपके दो बिजनेसेस हैं, एक बिजनेस है आपका ए और दूसरा बिजनेस है आपका बी। इस बिजनेस से आपको सर 5 लाख रुपए का प्रॉफिट हो रहा है और इस बिजनेस से आपको 2 लाख रुपए का लॉस हो रहा है। तो आपकी total PGBP, net PGBP income कितनी मानी जाएगी? तो आपकी नेट पीजीबीपी इनकम मानी जाएगी सर 3 लाख रुपीस, यानी कि इसको बोलते हैं इंटर हेड एडजस्टमेंट। यहाँ पर इन्होंने इंटर सोर्स एडजस्टमेंट लिखा हुआ, यानी कि एक ही हेड के अंदर अगर आपके अलग-अलग सोर्सेज है, एक ही हेड के अंदर अगर आपके अलग-अलग सोर्सेज है तो उसको बोलते हैं इंटर सोर्स एडजस्टमेंट। क्लियर है? <clears throat> In simple terms, loss from one source of income can be adjusted against income from another source, both the source being under the same head. अगर आपके इनकम के सोर्सेज अलग-अलग है लेकिन इनकम का जो हेड है वो अलग है, इनकम का हेड सॉरी सेम है। इनकम के हेड्स कितने? 5 टाइप के इनकम के हेड्स है, salary, house property, PGBP, other sources और कैपिटल गेन। ये 5 हेड्स है, लेकिन सोर्सेज अलग-अलग हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं सर सोर्सेज? फॉर एग्जाम्पल आपका सैलरी का एक हेड है, लेकिन सैलरी आप 3 जगह से कमा रहे हो, ए से भी कमा रहे हो, बी से भी कमा रहे हो और सी से। तो ये क्या, ये सोर्सेज है।
ठीक है, लेकिन हेड क्या है? हेड तो आपका सैलरी है। क्लियर हो रहा है आपको यहां तक? Example 1, loss from one house property can be set off against the income from another house property. यानी कि एक हाउस प्रॉपर्टी से अगर आपको कोई लॉस हो रहा है तो आपके पास में कोई दूसरी हाउस प्रॉपर्टी जहां पर आपका प्रॉफिट हो रहा है तो उसके सामने आप उसको सेट ऑफ करेंगे। Example 2, loss from one business say textile can be set off against income from any other business, say printing, in the same year as both the same year. The sources of income fall under the head of income, therefore loss any business may be set off against profit of another business. Clear हो गया आपको? यानी कि अगर आपके अलग-अलग बिजनेसेस हैं, इन सभी बिजनेसों को जो टोटल इनकम आती है वो आपके एक ही पीजीबीपी हेड के अंदर जाती है। अगर चार बिजनेस है, चारों बिजनेस को इनकम को कंबाइन करेंगे और एक इनकम आपकी आएगी पीजीबीपी के अंदर। तो एक बिजनेस से अगर आपको लॉस हो रहा है तो किसी दूसरे बिजनेस के सामने प्रॉफिट हो रहा है, उसके सामने आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। Inter permissible inter source set off, inter source set off however not permission in the following cases. कभी कभी क्या होता है कि सर इंटर सोर्स एडजस्टमेंट आपके यहाँ पर वर्क नहीं करते। कब नहीं करते? सेक्शन 17 सबसेक्शन 3 कहता है लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस। यहां पर बात कर रहे हैं कैपिटल गेन की अब, ठीक है, बाकी के हेड में सब कुछ हो सकता है, लेकिन यहां पर बात कर रहे हैं कैपिटल गेन की। क्या बोल रहे हैं? Short term capital loss is allowed to be set off against both short-term capital gain and long-term capital gain. However, long-term capital loss can be set off only against long-term capital gain, not against short-term capital gain. बात समझना ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कुछ कुछ बातें ही आपको याद रखने की जरूरत है, बाकी दूसरी बातें याद रखने की जरूरत इतनी नहीं है, सब कुछ अंडरस्टूडेबल है, समझने लायक बात है। चलो क्या बात बोल रहे हैं सर? ये बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं सर कैपिटल गेन की। क्या बोल रहे हैं? कैपिटल गेन की। कैपिटल गेन जो होता है दो तरीके से होता है, हमने देखा था। एक होता है सर शॉर्ट टर्म, ठीक है, दूसरा होता है sir long term. Short term में अगर आपका कोई लॉस होता है, शॉर्ट टर्म में अगर आपका कोई लॉस होता है तो वो सेट ऑफ हो सकता है शॉर्ट टर्म के प्रॉफिट के सामने और साथ में लॉन्ग टर्म के प्रॉफिट के साथ में। क्लियर हो रहा है? लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर आपको कोई लॉस होता है वो सिर्फ सेट ऑफ होगा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के साथ। बस इतना आपको ये ध्यान रखना है। यहां पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के सामने ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का लॉस कभी सेट ऑफ नहीं होता, लेकिन शॉर्ट टर्म का लॉन्ग टर्म के साथ में हो जाता है। यही बोल रहे हैं सर।
Short term capital loss is allowed to set off against both short term and long term. Short term का जो लॉस होता है वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन दोनों के सामने सेट ऑफ होता है, लेकिन long term capital gain only set off against, sorry, long term capital loss only set off against long term capital gain. Clear है आपको यहाँ पे? दूसरा स्पेकुलेशन लॉस। स्पेकुलेशन लॉस क्या होता है? स्पेकुलेशन बिजनेस के बारे में आपने समझा था, बिजनेसेस पीजीबीपी हेड के अंदर आपने कवर किया था। स्पेकुलेशन बिजनेस क्या होता है? स्पेकुलेशन बिजनेस का मतलब यहां पर होता है सर, शेयर मार्केट में जो लोग ट्रेडिंग करते हैं, शेयर मार्केट में जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उसको बोलते हैं स्पेकुलेटिव बिजनेस। अगर उस बिजनेस से अगर आपको कोई लॉस होता है, उस बिजनेस से अगर आपको कोई लॉस होता है तो आप किसी भी अदर बिजनेस के losses के सामने सेट ऑफ नहीं कर सकते। सिर्फ आपको शेयर मार्केट का लॉस किसी शेयर मार्केट की इनकम के सामने ही सेट ऑफ करना पड़ेगा। अगर आप शेयर, शेयर मार्केट की ट्रेडिंग कर रहे हैं, अगर आपका ट्रेडिंग कर रहे हैं, आपने जो एज ए स्टॉक लिया हुआ है, आप उसको ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो ट्रेडिंग में क्या होता है कि आप जो भी इनकम जनरेट, जो भी लॉस होता है अगर आपके शेयर मार्केट से, तो नेक्स्ट टाइम या फिर जब भी आपके किसी और शेयर मार्केट से अगर आपकी कोई इनकम हो रही है तो उसके सामने आप सेट ऑफ कर सकते हैं, बाकी किसी भी अदर इनकम के सामने सेट ऑफ नहीं कर सकते। The loss in speculation business can be set off only against the profit of any other speculation business, not against any other business or profession income. However, losses from one business can be adjusted against profit from speculation business. Okay, अब ये क्या बोलते हैं सर, ये समझता हूं। उन्होंने बोला कि सर अगर आपका स्पेकुलेशन से कोई लॉस हो रहा है, आपका स्पेकुलेशन बिजनेस से अगर कोई लॉस हो रहा है, तो ये आप सेट ऑफ कर सकते हो सिर्फ स्पेकुलेशन प्रॉफिट से, इतना तो आपको क्लियर है। लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं कोई आपका अदर बिजनेस है, क्या है सर, अदर बिजनेस है, यहां पे अगर आपका लॉस हो रहा है और शेयर मार्केट में आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो आप उसको यहां पे सेट ऑफ कर सकते हैं। क्लियर हो रहा है आपको? यानी कि other business loss can be set off against speculation business, but speculation business can not be set up against any other business profit. Clear हो रहा है आपको? ये लाइन इजीली समझ में आ रही है, ध्यान से समझो। ये जो लाइन बोल रहा है, losses from other business can be adjust against profit from speculation business. Done.
चलिए इंटर हेड एडजस्टमेंट, अब हम बात कर रहे हैं इंटर हेड एडजस्टमेंट, एक हेड से दूसरे हेड में adjustment. Loss under one head of income can be adjusted or set off against income under the head of however following point should be considered. आपको ये ध्यान रखना है किस हेड के सामने क्या होता है। अब सर यहां पर अगर हम बात करते हैं, यहां पर अगर हम बात करते हैं losses होते कहां कहां पे, income from salary, income from salary, house property, PGBP, capital gain, other sources. Salary, house property, PGBP, capital gain, other sources, इसमें losses हो सकते हैं, आंसर इज यस। लेकिन क्या सैलरी में लॉस होता है क्या सर? सैलरी में कभी लॉस होता है? Answer is no. Salary में कभी लॉस नहीं होता है सर। अगर आप काम करने के लिए नहीं जाओगे तो आपको पैसा नहीं मिलेगा, लेकिन आपको अपनी जेब से पैसा थोड़ी देना पड़ेगा। लॉस का मतलब क्या होता है? लॉस का मतलब होता है कि फॉर एग्जांपल आपने एक्सपेंस किया सौ रुपया, उसके एवज में मिला आपको नाइंटी रुपीज, तो दस रुपया आपको आपकी जेब से पे करना पड़ा, दैट्स कॉल्ड एक्सपेंस लॉस। बिजनेस में क्या होता है, हमने चीज खरीदी थी सर सौ रुपये की, ठीक है, और बेची सर हमने नाइंटी रुपीज, क्योंकि हमें कुछ और एक्सपेंसेस हुए, ये हुआ, तो यहां पर सर हमको प्रॉफिट नहीं जाके लेके हमको क्या हो गया, एक सौ बीस रुपए का खर्चा आ गया इस पे, तो बीस रुपए का क्या हो गया, हमारा लॉस हो गया। लेकिन सैलरी में लॉस होता है क्या? सैलरी में क्या आप काम पर नहीं गए थे, चलो लाओ पांच सौ रुपये फाइन है, आप पा-, पांच दिन के लिए काम पे नहीं आए, लाओ पच्चीस सौ रुपये फाइन है, ऐसा पॉसिबल है क्या? आंसर इज नो। तो सैलरी में कभी लॉस नहीं होता, लॉस होता है तो इन चार हेड्स में ही होता है। हाउस प्रॉपर्टी में होता है, पीजीबीपी में होता है, कैपिटल गेन में होता है, अदर सोर्सेज में होता है। क्लियर हो रहा है आपको यहां तक? तो सैलरी के लॉस के सेटअप की कभी बात ही नहीं करेंगे, तो बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ house property, PGBP, capital gain और अदर सोर्सेज, इन चारों हेड्स के losses की ही बात करेंगे कि इन चारों हेड के losses अगर आपके होते हैं तो किसी अदर हेड्स के सामने किस तरह से सेट ऑफ होते हैं। Loss under any head other than capital gain, loss under any head other than capital gain, capital gain को छोड़ के बाकी किसी भी हेड में अगर लॉस होता है तो हेड कितने बचे? तीन। सैलरी, सैलरी नहीं, हाउस प्रॉपर्टी, पीजीबीपी और अदर सोर्सेज। अदर सोर्सेज बहुत कम होता है, यहां पर हाउस प्रॉपर्टी और पीजीबीपी दो ही हेड आपको याद रखना है। Where the net result of the computation under the any head of income other than capital gain is a loss, the assessee can set off against the income assessed for the assessment in any other head including capital gain. ध्यान समझ रहे हो आप चीज को, ध्यान से समझना उसको। बोल रहे हैं कि सर अगर आपका कोई भी लॉस होता है कैपिटल गेन के चैप्टर हेड के अलावा, यानी कि अगर आपका लॉस हुआ हाउस प्रॉपर्टी से, अगर आपका लॉस हुआ पीजीबीपी से और अगर आपका लॉस हुआ अदर सोर्सेस से, क्योंकि सैलरी में कभी लॉस होता है ही नहीं, इन तीनों का लॉस हुआ, ये आप किसी के भी सामने सेट ऑफ कर सकते हो, किसी भी हेड के सामने सेट ऑफ कर सकते हो, including capital gain. Capital gain के हेड के सामने भी सेट ऑफ कर सकते हो, लेकिन उसका भी कुछ रूल्स है जो कि हम आगे देखेंगे। क्लियर है? लेकिन हम यहां पर बात कर रहे हैं सिर्फ पीजीबीपी क्या है, इनकम आप सैलरी इनकम के सामने हेड, सेट ऑफ नहीं कर सकते, ये ध्यान लगाना। फॉर एग्जाम्पल सर आपकी सैलरी की इनकम आ रही है 5 लाख रुपए और आपने एक बिजनेस भी किया हुआ है और जहां सर आपको पीजीबीपी में लॉस हो गया सर 7 लाख रुपए। अब आप यूं सोच रहे हो कि सर ये एडजस्टमेंट कर दो, आंसर इज नो, ये एडजस्टमेंट आपका नहीं होगा। यानी कि पीजीबीपी हेड, पीजीबीपी की इनकम हेड लॉस हो रहा है, अगर पीजीबीपी यानी कि profit and gains for business profession, अगर आपको किसी बिजनेस से लॉस हो रहा है तो वो आप सैलरी की इनकम के सामने सेट ऑफ नहीं कर सकते, बाकी किसी अदर इनकम के सामने सेट ऑफ जरूर कर सकते हैं, लेकिन यहां पर आप सैलरी के इनकम के सामने सेट ऑफ नहीं कर सकते। क्लियर हो गया? चलो, loss under the head profit and gains for business and profession, अगर आपको पीजीबीपी के अंदर लॉस होता है, where the net result of the computation under the head profit and gains for business and profession is a loss, such loss cannot be set off against income from under the head salary. Clear हो गया आपको यहां तक? पीजीबीपी हेड का अगर कोई भी लॉस आपकी सैलरी इनकम के सामने सेट ऑफ नहीं होगा, ये आपको ध्यान लगाना है। Loss under the head capital gain, अगर आपको कोई कैपिटल गेन से लॉस हो रहा है, where the net result of computation under the head capital gain is loss, such capital loss can not be set off against income of any under head. अब सर आपको यहां पर अगर कैपिटल गेन में अगर आपको कोई लॉस हो रहा है तो आप किसी भी अदर हेड के सामने उसको सेट ऑफ नहीं कर सकते। कैपिटल गेन का लॉस किसी भी अदर हेड के सामने सेट ऑफ नहीं कर सकते, वो सिर्फ आप सेट ऑफ कर सकते हैं तो ओनली फॉर कैपिटल गेन की इनकम के सामने, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो या लॉन्ग टर्म हो। उसमें भी थोड़ा सा यहाँ पर आपको ट्विस्ट देखने को मिलेगा, वो भी आपको समझना है। देखो लेक्चर्स बहुत इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा आपको कंफ्यूज करने वाला भी है, आपको प्रैक्टिस करनी है, उसको रिवाइज करना है और सेल्फ नोट आपको जरूर बनाना है। क्लियर है? समराइज आपको हम करवाएंगे। Loss under the head income from house property, where the net result of the computation under the head income from house property is a loss, assessee as income assessable under the any head of income, the amount of such loss exceeding 2 lakh would not be, uh, allowed to set off against income under the any head. Other words, maximum loss from house property such can be set off against any head 2 lakh rupees. क्या बोलते हैं इसको ध्यान से समझना। सर अगर आपको हाउस प्रॉपर्टी से लॉस है, हम और भी आगे देखेंगे डिटेल में, हाउस प्रॉपर्टी पीजीबी भी सब देखने वाला है। हाउस प्रॉपर्टी से लॉस है फॉर एग्जांपल आपका 2,50,000, इसका लॉस कैसे आता है सर, इतना हाउस प्रॉपर्टी में लॉस कैसे आता है? अगर आपको ज्यादा इंटरेस्ट पे कर रहे हो, एक ही होता है उसमें, इंटरेस्ट आप ज्यादा पे कर रहे हो इसलिए लॉस होता है। फॉर एग्जाम्पल आपका आया सर 2,50,000 रुपीज का आपका लॉस आया, ठीक है, और आपके सैलरी की इनकम है फॉर एग्जाम्पल 10 लाख रुपीज, तो यहां पर आप सेट ऑफ कितना कर सकते हैं, ओनली फॉर 2 लाख रुपीज तक का सेट ऑफ कर सकते हो। तो ये 8 लाख रुपीज आपकी इनकम आएगी और बाकी के ये जो 50,000 है ये आपका लॉस Carryforward होगा। Carryforward का मतलब होता है नेक्स्ट ईयर अगर इनकम होती है हाउस प्रॉपर्टी से तो वहां पर आप उसको सेट ऑफ करेंगे। क्लियर हो रहा है आपको? यहां तक समझ में आ रही है चीजें, अच्छी तरीके से समझ में आ रही है? चलिए speculation loss, speculation loss can be set off again only for speculation business profit. और स्पेसिफाइड सेक्शन 35 एडी के अंदर जो स्पेसिफाइड बिजनेस जो हमने देखा था उसका भी लॉस, अ, होता है तो वो उन्हीं की इनकम के सामने सेट ऑफ होता है, बाकी के नहीं होता है। ठीक है, चलिए एक एग्जांपल लेते हैं, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। इनकम फ्रॉम सैलरी कंप्यूटेड है सर आपकी 4 lakh rupees. Loss from self occupied property 70,000, sir उन्होंने इंटरेस्ट पे किया था, उनकी एनुअल इनकम कुछ नहीं थी लेकिन उन्होंने इंटरेस्ट पे किया था इसलिए 70,000 रुपीज का लॉस हो रहा है। Loss from let out property, इनकी एक लेट आउट प्रॉपर्टी है जहां पर उनका 1,50,000 रुपीज का लॉस है। बिजनेस लॉस है सर 1 लाख रुपीज का और बैंक इंटरेस्ट एफडी रिसीव हो रही है सर आपकी 80,000 रुपीज। ठीक है, Compute the total income of Mr. A for assessment year 23-24, assuming that does not opt for provisional of section 115 PSC. ये है सर आपके न्यू टैक्स रिजाइम के लिए। सेक्शन बोलता है कि आपने न्यू टैक्स रिजाइम ऑप्ट किया हुआ या नहीं किया हुआ है, तो यहाँ पर ये बोलते हैं कि उन्होंने ऑप्ट नहीं किया हुआ, हम ऑल टैक्स रिजाइम्स की ही बात कर रहे हैं। ठीक है सर, चलो ध्यान से समझना। इनकम फ्रॉम सैलरी आपकी कितनी है सर, 4 लाख रुपीज। ठीक है, यहाँ पे आपको income from self occupied property कितना है सर, 70,000, और loss from let out property कितना है, 1,50,000। तो आपको टोटल डिडक्शंस आपको यहाँ पर कितने मिला, loss from house property is two lakh twenty to be restricted 2 lakh by virtue of section 17 subsection 3 A. 71 subsection 3 A बोलता है कि अगर हाउस प्रॉपर्टी का कितना भी लॉस अगर आपका है और किसी अदर हेड के सामने अगर आप सेट ऑफ कर रहे हो तो 2 लाख रुपीस तक ही सेट ऑफ होगा। तो यहां पर हम सेट ऑफ करते हैं 2 लाख रुपीस, तो आपकी इनकम आ जाती है income from salary 2 lakh rupees. Clear? Business loss, balance loss of 20,000 from house property carry forward to the next assessment year, उसको हम नेक्स्ट ईयर की इनकम के सामने सेट ऑफ करेंगे। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में interest on fixed deposit with bank 80,000 का आपका इंटरेस्ट है।
एटी थाउजेंड रुपीज का आपका ये इंटरेस्ट है, इसके सामने आप इस बिजनेस लॉस को सेट ऑफ कर सकते हो only for eighty thousand. Business loss of 1 lakh set off only extent of rupees eighty thousand. तो 80,000 का लॉस हो तो यहाँ पर आपका जो इंटरेस्ट की जो इनकम थी वो इनकम आपकी जो थी वो नील हो गई, ठीक है। Balance loss of 20,000 to be carry forward set off against income other than next assessment year. आप सर आपका जो बिजनेस का जो लॉस है उसको हम Carryforward करेंगे और Carryforward करने के बाद नेक्स्ट ईयर अगर आपकी उसी बिजनेस इनकम से प्रॉफिट हो रहा है तो वहां से आपका सेट ऑफ होगा। ग्रॉस टोटल इनकम सर आपकी आ जाती है 2 lakh rupees. Deduction chapter six A के अंदर अगर आपके अभी नील है तो आपकी ग्रॉस टोटल इनकम आ जाती है, सॉरी नेट टोटल इनकम आपकी आ जाती है 2 लाख रुपीज। इसके ऊपर आपको टैक्स कैलकुलेट करना है, क्लियर। ये हम Practical एक्सेल के अंदर देखेंगे कि कंप्यूटेशन किस तरह से बनता है। ये अल्टीमेटली ये क्या कंप्यूटेशन है, ये क्या है सर, ये कंप्यूटेशन है। क्लियर हो रहा है आपको यहां तक? चलो, carry forward of set off of losses from house property section 17 subsection B. अब सर ध्यान से समझना, अगर आपका हाउस प्रॉपर्टी से लॉस हो रहा है, loss from house property first set off against income from any other head to extent of 2 lakh during the same year. अब सर इसको ध्यान से समझो, अगर अब आपका यहां पे हाउस प्रॉपर्टी का लॉस है, सबसे पहले तो आप सेटअप करो, सबसे पहले आप सेटअप करो अदर हाउस प्रॉपर्टी की इनकम, ठीक है। हाउस प्रॉपर्टी लॉस पहले सेटअप करो अदर हाउस प्रॉपर्टी की इनकम के सामने, फिर नहीं होता है 2 लाख रुपीस तक अदर हेड के सामने इंक्लूडिंग सैलरी, सैलरी के सामने भी हाउस प्रॉपर्टी का लॉस आप एडजस्ट कर सकते हो। फिर भी अगर आपका बच जाता है तो आप उस लॉस को क्या करेंगे सर, Carryforward करेंगे। कितने साल के लिए? 8 साल के लिए, 8 इयर्स, नेक्स्ट असेसमेंट 8 असेसमेंट ईयर के लिए, यानी कि टोटल आपको 9 बार मौका मिलता है उस लॉस को एडजस्ट करने में। एक तो आपने अभी कर दिया, दूसरा 8 बार और मौका मिलेगा, आप उस लॉस को एडजस्ट कर सकते हो। क्लियर हो गया आपको यहां तक? ये सर आपका हाउस प्रॉपर्टी लॉस। अगर आपका हाउस प्रॉपर्टी लॉस सबसे पहले आप सेट कीजिए, आपकी कोई भी अदर हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है उसके सामने आप सेट ऑफ कर दीजिए, नहीं है दूसरे हेड के सामने सेट ऑफ कीजिए, 2 लाख रुपीस तक का आप कर सकते हैं, जो बचेगा उसको आप Carryforward कर सकते हैं। अब सर आपने ये जो Carryforward लॉस किया, फॉर एग्जांपल 50,000 रुपीज आपने Carryforward किया नेक्स्ट ईयर, अब नेक्स्ट ईयर ये किसी अदर इनकम के सामने सेट ऑफ होगा या नहीं होगा, तो आंसर इज नो। कोई भी लॉस अगर आप Carryforward करते हो, कोई भी लॉस अगर आप Carryforward करते हो तो नेक्स्ट ईयर उसकी सेम हेड के इनकम के सामने ही सेट ऑफ होगा, बाकी किसी अदर हेड के इनकम के सामने सेट ऑफ नहीं होगा। एक एग्जांपल के साथ में समझा देते हैं सर आपको। फॉर एग्जांपल आपका हाउस प्रॉपर्टी लॉस है सर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, इस साल आपने एडजस्टमेंट कर दिया for example 1 lakh rupees, 20,000 rupees आपने Carryforward किया। नेक्स्ट ईयर सैलरी इनकम थी सर 4 लाख रुपया, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम थी फॉर एग्जांपल 10,000 रुपीज, तो यहां पर आप उस लॉस को एडजस्ट कर सकते हो ओनली फॉर 10,000 रुपीज तक, और बाकी का जो फिर से 10,000 का लॉस बचा होगा ये आप नेक्स्ट और Carryforward कर सकते हो अगले 7 सालों के लिए। यानी कि एक लॉस को आप 8 साल तक कवर कर सकते हो, एक तो आपने यहां पर एडजस्ट कर दिया, बाकी और 7 साल आपके बचे हैं 10 लाख, लेकिन सेट ऑफ होगा ओनली फॉर से एचपी के सामने, हाउस प्रॉपर्टी के सामने। अब यहां पर सर आपका नेक्स्ट ईयर जब आप ट्रांसफर Carryforward करोगे तो आप उस समय फिर आप सैलरी के सामने सेट ऑफ नहीं कर सकते हो, न किसी भी अदर हेड के सामने सेट ऑफ कर सकते हो। किसी भी हेड के losses की यहां पर बात कर रहे हैं, कोई भी लॉस अगर आप Carryforward करते हो तो वो सिर्फ Carryforward यानी कि नेक्स्ट असेसमेंट ईयर में उसी हेड की इनकम के सामने ही सेट ऑफ होगा। गॉट इट? इस हेड में यानी कि इसी ईयर में अगर आपका हो रहा है तो किसी भी इंटर हेड में आप सेट ऑफ कर सकते हो, ठीक है। Speculation business, only speculation profit, only speculation business profit 4 years. अब स्पेकुलेशन शेयर मार्केट से अगर आपको कोई लॉस हो रहा है, शेयर मार्केट से अगर आपको कोई लॉस हो रहा है तो उसको, उसको आप 4 साल तक Carryforward कर सकते हो, बाकी का जो लॉस है वो आप 8 साल तक कर सकते हो। क्लियर हो गया आपको यहां तक। तो आज के लेक्चर्स में हमने हाउस प्रॉपर्टी के losses को समझा, बाकी थोड़े से ओवरव्यू को समझा। नेक्स्ट लेक्चर्स में हम बात करेंगे बिजनेस लॉस और कैपिटल गेन के लॉस और अदर सोर्सेज के लॉस। इस लॉस को आप अवेल करने के लिए, लॉस को सेट ऑफ करने के लिए आपको क्या क्या कंडीशंस को फिलफुल करना होगा वो भी हम नेक्स्ट लेक्चर्स में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट लेक्चर में हम फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।